जेई सनी देव देखो सनी देव के दर्सन कर लो यह हमारे सामने वाले मैदान में सनी देव भगवान है और दोस्तो आप सभी का राजपूत हर प्यारी ब्लोग में स्वागत है मेरे इस प्यारे से ब्लोग में आपका स्वागत है चलो दोस्तो मैं अपने घर से निकल चुकी ह आपको भंडारा खेलाने के लीए ले चलती हूं दोस्तो मेरी फ्रेंड के घर पे आज भंडारा है मेरी फ्रेंड है बहुत अच्छी फ्रेंड है और उसके यहां भंडारा है यह देखे प्राइवेट स्कूल है उल्टे हाथ पर आप देख रहे होंगे बहुत ही अच्छा स्कूल है और स्कूल के आसपास हर्याली बहुत है और काफी बड़ा स्कूल है और इसके आगे ही जस्ट सरकारी स्कूल भी है ये देखिए और आसपास हर्याली भी है मैं फ्री फ्रेंड के घर जा रही हूं आप लोग भी मेरे साथ रास्ते में आनंद लीजिए रोड पर बहुत ही सांती है क्योंकि आज राम नौमी है आज राम नौमी की पूजा अर्चना में सभी लगे हुए है मैंने भी सुवे सुवे पूजा अर्चना कर ली थी और अपने फ्रेंड के हाँ पर जा रही हूं भंडारा खाने के लिए मुझे हर्याली से बहुत प्यार है जहां-जहां हरे-हरे पैड़ पौधे होते है मुझे बहुत अच्छा लगता है बड़ा आनन्द आता है मेरा मन पूरा इन में ही रम जाता है मेरे घर से थोड़ा सक कई किलोमीटर की दूरी पर मेरे फ्रेंड का घर है और मैं जा रही हूं मेरी पूरी फैमिली मेरे साथ में है और आप भी मेरी family के सदसे हैं आप सभी भी मेरे साथ चल रहे हैं imagination और सही में भी चल रहे हैं तो देखिए ये road है one way road ये school है, सरकारी फिर यहाँ पे तिराहा है, road है मैं आपको बताती भी चल रही हूँ ये देखिए हाँ पे अब फिर से तिराहा road है अब मैं अपनी friend के society के मंदिर पे आच चुकी हूँ ये देखिए मेरी friend के जो society है जहाँ मेरी friend रहती है उसका मंदिर है ये देखिए, मंदिर देखो दूर से दिखाने की कोशिस कर रही हूँ आपको ये देखो चोटा सा मंदिर है बैई society में तो चोड़ा सा ही मंदिर होता है लेकिन इस मंदिर के एक खासियत है कि इस मंदिर में एक भंडार भंडार स्थान बनाया हुआ है जहाँ पर कोई भी भंडारा करा सकता है आकर के ये देखिए भंडारे की लाइन में लगकर ही खाना मिल रहा है क्योंकि इसे चोट लगने का डर नहीं है और देखिए मंदिर के आसपास कितनी साफ सफाई है और कितना सुन्दर द्रिश्य है ये देखो मंदिर मंदिर के आसपास कितने सुन्दर पेड़ पौधे है और ये सोसाइटी है आगे चल करके ये तो मंदिर का ही पासपास का द्रिश्य है ये देखिए केले के पेड़ भी दिखाई दे रहे होंगे बहुत सारे लोग खड़े है ये देखो यहाँ भंडार स्थान है यहाँ पे दो भंगोने रखे हैं भंडारे की पूड़ी, सबजी, हलवा देखने में बहुत सुंदर लग रहे हैं और ये देखो आसपास मेरे सभी भंडारा खा रहे हैं ये देखिए कुछ लोगों ने लाइन लगा रखी है सभी लोग हैं मैं तो इन सभी को नहीं जानती ये तो मेरी फ्रेंड के जानने वाले हैं कुछ अनजान भी है कुछ हम जैसे जहां भंडारा उता खाने वाले भी पहुंच जाते हैं अभी मेरी फ्रेंड थोड़ा सव्यस्त है भंडारे में उस फ्रेंड से फिर मिलाऊंगी ये देखिए अब पहले भंडारा हम खाते हैं, भंडारे का आनंद लेते हैं यहाँ पर बैठ कर खाने के लिए भी विवस्ता है क्योंकि यहाँ पर तो दोस्तों भंडारा खालीजिए भंडारे की पोड़ी खालीजिए देखो मैंने शुरू कर दिया है भंडारा खाना क्योंकि भंडारे में तो स्वाधी अलग है रुखा नहीं जाता है उसका नाम सुनकर देख करके यह देखो भंडारे के आज पास का द्रिश्य है यहां पर कोई भंडारा करा सकता है कोई भी आ करके क्योंकि यहां पर खाना बनाने के लिए पूरी सुविधा है पानी की सुविधा है और बैठने की सुविधा है और बरसात यदि आ जाए तो बरसात में भी बनाने की खाना बनाने की सुविधा है देखो पूरी है मैं चछा लग रहा है, खाने में, बड़ा ही स्वाध आ रहा है, मैं आप से बारबार कह रही हूं कि आप भी खा लो दोस्तो, बंडारा, यह देखो यह भी बंडारा खा रहे हैं, दो जेंगे सबजी लेकर आए हैं, क्योंकि स्वाध ही इतनी है सबजी, कि बस खाने में आनंधी आनन्दा रहा है देखिए सभी लोग व्यस्त हैं भूत अच्छे से खाने में मैं दूसरी वार लाई हूं दोस्तों सबजी भंडारे की और ये देखिए कि आंटी जी है उनी की जानकार हैं लेकिन मैं तो इतना खास नहीं जानती ये आंटी जी हैं लेकिन बहुत अच्छे हैं वहवारिक रूप से इलन सार में आपकी भी लेलू याद करेंगे मैं भी अपनी लेलू आपने सही याद लाया अलो दोस्ता आप भी खालो अज़ा खड़े हो जाओ भाई हम लोग बंडारा का रहा है ये सबजी पूरी बहुत अच्छी है हलुआ पहल्बार, आप आओ, इस वार लग है कि तहसीा ही तैसे है। भी हेवी, टेरहें वे दathyम Milli20 उड्टॉ अजय को ज़ाग करने दाया लेहे, यह यह जो खाला और से सैंधे, आप भी खालो पिर से मैं 2 वारत कह रही हूं 34 वार कहा रहे हैं खालो दोस्तो क्योंकि मेरा पेड़ तो भर चुका है लेकिन मेरी नियत नहीं भरी है यह हमारी कलोनी स्टार्ट हो चुकी है यहां से यह देखिए यह हमारी कलोनी है जहाँ पर हम लोग हैते हैं देखिए हमारी कलोनी भी साधा सिंपल है चुटे चुटे घर है यह हमारे घर के सामने पार्क है यह देखो अब हम अपने घर पहुँचने वाले हैं और घर पहुँचकर हम बहुत अच्छे से गहरी नीद में सोंगी क्योंकि भंडारा भी बड़े मन से खाया है तो भंडा रखाने के बाद सोंगी भी मन से और आप सभी भी मेरे साथ आनंद लीजिए देखिए अब हम पहुंचने ही वाले हैं अभी आज पास के दिरिशे देखी लीजिए हमारे सामने के पार्क है जहां बच्चे खेल रहे हैं जहां मैंने आपको कई बार दिखाया भी है हाँ वो सनी देव का मंदिरों मंदिर का दिरिशे भी कराया है